गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम कक्षा 3 की Hindi की पाठ्यपुस्तक कलरव का पाठ 3 बादल किसके काका कविता पढ़ेंगे। आप सभी बच्चे जानते हैं कि बरसात के दिनों में आसमान में क्या दिखाई देता है? बादल। बरसात के दिनों में आसमान में बादल दिखाई देते हैं। बादल से हमें क्या मिलता है? बारिश, पानी। बादल हमें पानी देते हैं। बादलों से पानी बारिश के रूप में, वर्षा के रूप में धरती पर आता है और उससे पूरी पृथ्वी हमारी हरी भरी हो जाती है। आइए बादल से बच्चे क्या कह रहे हैं इस कविता को पढ़ते हैं। आओ कविता शुरू करते हैं। अभी अभी थी धूप, बरसने लगा कहाँ से यह पानी, किसने फोड़ घड़े बादल के, की है इतनी शैतानी। बरसात के दिनों में धूप रहती है और अचानक पानी गिरने लगता है। ऐसा लगता है मानो किसी ने घड़े फोड़ दिए हैं और उनमें से पानी नीचे धरती पे गिरने लगा है। सूरज ने क्यों बंद कर लिया अपने घर का दरवाज़ा, उसकी माँ ने भी क्या उसको बुला लिया कहकर आजा। सूरज अचानक आसमान से गायब हो जाता है तो ऐसा लगता है जैसे उसकी माँ ने उसे वो कहा हो कि बेटा घर के अंदर आ जा, और वह अचानक अपने घर के अंदर घुस गया हो और सूरज दिखना बंद हो गया हो। जोर जोर से गरज रहे हैं बादल हैं किसके काका, किसको डांट रहे हैं, किसने कहना नहीं सुना माँ का। जब बादल जोर जोर से गरजते हैं तो ऐसा लगता है जैसे वह किसी को डांट रहे हों। जब माँ का कहना बच्चे नहीं मानते हैं तो आपके भी पापा आपको डांटते होंगे। तो बादल जब गरज रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि जैसे शैतानी करने वाले बच्चों को वो डांट रहे हैं। यह कविता सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखी है। सभी बच्चे इस कविता को याद करेंगे और अपने अपने घर में अपने माता पिता को सुनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।